ओम शांति। आज 15 सितंबर 2024 है। हम अपने नेचर को कैसे बदल सकते हैं? पुराने रावण के नेचर को बदल करके ईश्वरीय और दैवी नेचर यानी दैवी संस्कार कैसे धारण करना है, ये आज का Slogan बता रहा है। तो सुनते हैं आज का Slogan. ज्ञान और योग को अपने जीवन की नेचर बना लो तो पुरानी नेचर बदल जाएगी। एक है अज्ञानता का नेचर, जिसको आज के Slogan में कहा है पुरानी नेचर, पुराना संस्कार, और दूसरा है ज्ञान और योग का नेचर, ज्ञान और योग के संस्कार। जो अज्ञानता का नेचर है, पुराने नेचर है, वो है क्रोध का नेचर, जोश का नेचर, अलबेलापन का संस्कार, सबको दुख देने का संस्कार, ये है पुराना नेचर। और ज्ञान और योग का नेचर ही बहुत प्यारी है, निराली है, और वो है सुख देने का संस्कार, सहयोग देने का संस्कार, प्रेम का, शांति का, आनंद का, परख शक्ति समय पर अपने मन के द्वारा, बुद्धि के द्वारा निर्णय करने का जो नेचर है, ये है ज्ञान और योग का नेचर। आज के Slogan के अनुसार हम अपने पुराने संस्कारों को ज्ञान और योग के नेचर से हम बदल सकते हैं। यानी जो हम रोज डेली रूटीन के अनुसार ज्ञान सुनते हैं, योग करते हैं, अगर उस ज्ञान को और योग को अपना जीवन का नेचर, नेचुरल नेचर बना लेते हैं तो पुराने रावण के संस्कार व नेचर बदल जाएंगे। एक है केवल ज्ञान सुनना, योग लगाना, ज्ञानी बनना, योग करना और कराने वाला बनना, ये अलग चीज़ है। लेकिन ज्ञान को जो हम सुन रहे हैं वो हमारा नेचर बन जाए, नेचुरल रूप से हमारा स्वभाव बन जाए, योग हमारा स्वभाव बन जाए, इसको कहा जाता है ज्ञानी तो आत्मा ज्ञानी जीवन, योगी तो आत्मा योगी जीवन। जब हम इसको नेचर बनाते हैं तो चाहे कैसी भी परिस्थिति हो, कोई भी व्यक्ति सामने हो, कैसा भी समय हो, कैसा भी स्थान हो, हमारे मुख से, हमारे व्यवहार से, हमारे संकल्प से कभी भी पुराने रावण के संस्कार इमर्ज नहीं होंगे, <clears throat> क्रोध नहीं आएंगे, जोश नहीं आएंगे, बल्कि कैसे भी परिस्थिति को ज्ञान युक्त होकर के, योग युक्त होकर के उसे स्थिति को, उसी स्थिति को चेंज करने के लिए, परिस्थिति को बदलने के लिए या उसे पार जाने की कोशिश करेंगे या उसे पार चले जाएंगे। तो ये है ज्ञान और योग को अपना नेचर बनाना, जिसको हमारी दादियों ने अपने जीवन में अपनाया है। बाबा ने भी हर बार कहा है कि ज्ञान बुद्धि में टपकता रहे, निरंतर बाबा की याद रहे। तो ज्ञान और योग को नेचर बनाना, उसके लिए हमें ज्ञान को प्रयोग में लाना है। कोई भी बात हो जाए उसे ज्ञान की दृष्टि से देखनी है। बाबा ने क्या ज्ञान दिया है, उस ज्ञान से इस बात को हम कैसे देख सकते हैं, कैसे परिवर्तन कर सकते हैं। योग को प्रयोग में लाना, हर बात जो हमने योग से शक्ति की प्राप्ति की है, उन शक्तियों का प्रयोग करके उस बात को देखना, समझना और परिवर्तन करना, ये है ज्ञानी और योगी तो आत्मा। ज्ञान और योग को अपना नेचर बनाना, इससे पुराने संस्कार स्वभाव ऑटोमेटिकली बदल जाएंगे। ओम शांति।